प्रणाव नवाशन करती है तो तो लड़ोगी यह आप से हम इंस्पायर होते हैं सर आप जो प्रयास करते हैं सर हम उनसे अपना कदम मिला कर चलते हैं इस वज़ा से जो हम आज हासिल कर पाएं सर यह हमारा सभाग्य है कि हम आपके सामने उपासित हैं सर और आपके सामने दो बाते बोल रहा हैं सर यह हमारे लिए बहुत बड़ी गर्व क्या सोचा है बेच्छों को क्या पढ़ा होगी सर अगर हमारी आर्थी किस्थिती अच्छी रही तो हम उनको बहुत अच्छे से अच्छे कॉलेज में डालना चाहते हैं और उनकी पढ़ाई पूरी करवना चाहते हैं और अभी अच्छा पढ़ते हैं कि इचे ही रहा हैं आप माल सक्रेशिम बंड़ सपविशाय वा प्ले करते हैं मनी जींकन साथा रहते हैं और आप लगपती दीजी बन गई जी सर्व अम मेरा सपना है और मैं यहां जो बहने बैठी हैं उनको भी बताना चाहता हूं मेरा संकल्ब है कि मैं देश में गाउं में आप जैसे परिवार की जो माताई बहने हैं इस देश में दो करोड़ कि दो करोड माताओं बेनों को मुझे लगपती बनाना है तो आपकी बात जब सुनेंगे न तो लोगों को विश्वात हो जाएगा जहां लगपती दीदी बन सकते हैं कि बहुत सारी हैं जोसमु के मद्यम से जुड़कर आत्मनीवर बनी लगपती बनी हैं यहां बोले को हर किसी को मौका नहीं मिलता तरह कितनी कितनी बहने हैं जो लगपती दीदी बनी कि होगी हैं कर सकते हैं क्या बताइए सर प्रयात करेंगे पूरी तरह देखिए हमारे देश में आजकल शादी व्याह होते हैं तो वो खड़े-खड़े खाने का रिवाज शुरू हो गया तो लोगों को लगता है कि दूबारा मिलेगा ना इसलिए ठाली बर देते हैं और फिर आधा छोड देते हैं तो खाना बरबाद हो जाता है किसी के घर में जन्मदीन है तो भी खाना बरबाद हो जाता है अगर आपके सेल्फ हेल्प कूल की बेहने उनको परोसना कैसे उसके ट्रेनिंग हो जाए उनके अच्छे कपड़े हो जाए फिर वो हात में मोजे-बोजे पहन करके दस से लोगों है तो खाना तो बचेगा ही बचेगा जो लोग आते हैं उनको भी अच्छी सर्वीस मिल जाएगी आपकी बेहनों को कमाई हो जाएगी और जब भोजन समार में जाते हैं तो घर जाते समें वो भी कहेंगे नहीं भी आप भी बच्चों के लिए थोड़ा ले तो मैं समता हूँ एक ऐसा काम है कि जो लोग खाना खराब करते हैं फैंक देते हैं अगर परोशनी की विवस्ता नियम से बन जाए तो बहुत कुछ बच सकता है तो ऐसा काम कर सकते हैं आपको बेहने कर सकती है तो सब को ट्रें करोगी आप जी सर बिल्कुल मैं भी योगी जी को बताता हूँ कैसे लोग जो अपना समारूफ करें तो आप जैसे लोगों को बोलाएं और वो परोशना का काम सब्सक्राइब आपके गाउं में स्वच्छता का अभियान का कुछ होते हैं लोग जी सर करते हैं सर जगा जगा लगाए गया है कूडा उसमें फेकते हैं स अभी थोड़ा समय लगेगा सर किसी सिसकी शुरुआत होती है सर तो उसको बनने में थोड़ा समय लगता है फिर अभी तो शुरुआत हुए सर दीरे-दीरे हो जाएगा बेस्था अचाहिए आप पशुपालन करते हैं आपके हां तो मालूम है यह हमुल वाला डेरी वाला पर दूद लेता है भी वो पैसे ज्यादा देता है पता है वो पता नहीं है चलिए चंदाजी आपने बहुत अच्छा बता दिया बहुत बजाए आपको